हेलो दोस्तों नमस्कार , नेकलाइ इस्टोक अगेरिमी में एक बार फिर से आपका स्वागत है दोस्तों हम दो स्टोक का केवल टेकनिकल चार्ट के बारे में डिस्कर्ण करेंगे कि काहँ उसकी बेस्ट बाइंग अपॉर्चृटि बन सकती है उससे पहले हमने उन दोनों ही स्टोक के बारे में बिजिन्स मोडल प्रोपिटो लोस्ट टेकनिकल चार्ट के बारे में डिसकर्स कर चुके हैं तो पहला स्टोक है एवन्यू सुपरमार्ट और शेकंड है डिक्सिन टेकनोलोजी अगर उन वीडियो को देखना चाहते हैं तो लिंक डिसक्रिप्शन में उन वीडियो को आप एक बार जाके देख सकते हों उससे पहले बेस्ट आइटी स्टोक टेक मेंदरा और ल्टी टेस के बारे में सबसे पहले आए अब चलते हैं टेकनिकल चार्ट एवन्यू सुपरमार्ट तो इसके बारे में हम डिसक्र्स करते हैं पिछले वीडियो में हमने उस टाइम क्या डिसक्र्स किया था और इसमें अभी क्या चेंजिंग हुआ है उसके बारे में डिसक्र्स करें पहले हमने जब किये देखिए यहां पर इसने एक बार सपोर्ट लिया है और यहां पर भी इसने सपोर्ट ले लिया था जिस्तमें यह सपोर्ट लेके वापस जाके और यहां पर रिट्रेसमेंट यहां पर सपोर्ट ले रहा था उस समय यहां पर हमने 5 जनवरी की लगबग डिसकर्स किया था तो उसके बाद में उसमें चेंजिंग क्या होई है कि अभी परजेंट में देखे है तो यह Consolidate पेज के बाद में यहाँ पर गेब डाउन ओपनिंग होई है आज मार्केट में बहुत थी बुली ने से लेकिन इसमें देखिए यहाँ पर कोई समय था 50% के लगबग अब possibility यह बनती है कि इसको गेब डाउन ओपनिंग होगी तो गेब डाउन ओपनिंग की पहली condition जहां से सुनिए गेब डाउन ओपनिंग अगर consolidate page के बाद में एक range bound area के बाद में अगर कोई stroke gap down या gap up opening हो जाती है तो वो जल्दी भरी नहीं जाती है जो gap होता है वो जल्दी भरा नहीं जाता क्यों नहीं बरा जाता एक दूसरी और उसकी condition रहती है कि उसमें volume ज्यादा होना चाहिए अगर gap down ओपनिंग या gap up opening होई है त आपको जल्दी gap भरा नहीं जाएगा और दूसरी इस टोक में भी अपने discuss करेंगे कि कैसे इस टोक में पहले हो चुका है तो इस टोक से आपने ध्यान रख सकते हैं कि gap down opening होई है तो यहाँ पर जो 50% की retracement को इसे ने gap down ब्रेक डाउन कर दिया है तो 61% तक यह possibility बन सकती है इ अब इसका अगर इसका time frame अगर हमें छोटा लूँ जैसे time इसमें तो बड़ा है तो डेली का है अगर यहाँ पर मैं यह देखें अगर इसमें थोड़ा सी दिक नहीं रहा है यह 60 minute का time frame है तो इस तरह से आप इस तरह से भी देख सकते हो अब दूसरी stock में इसका volume चेक कर लेते हैं एक बार कि volume इसमें कि अब पहले से ज्यादा आएगे है यह volume देखिए जो यहां gap down ओपनिंग हुई है वहां का volume देख चेक कर लीजिए आप एक बार यह देखिए volume मैं आपको zoom करके दिखा देता हूँ यह volume देखिए अब पहले का volume देखिए उससे ज्यादा एक volume है और एक consolidate phase के बाद में एक gap down ओपनिंग हुई है अब ऐसा ही scenario मैं आपको दिखा सकता हूँ दूसरे stock में जो एक बार कि आपको clear होना चाहिए कि ऐसा भी हो सकता है यह stock यहाँ पर आप बहुत ही अच्छा business model है retail business model है यह एसा देखिए एक मैं infosys का दिखाता हूँ यह infosys का है यह देखिए एक consolidated phase था यहाँ पर consolidated phase के बाद में यहाँ gap down ओपनिंग हुई थी कब हुई थी यह April 22 में April 22 के बाद में यह stock यहाँ ही गोम रहा है ठीक है इसमें w pattern में बनाया यह w pattern बना के बाद में लेकिन इसको breakout नहीं किया अभी present में देखिए तो उस time price कितनी थी 1700 था ठीक है और अभी बात करें तो 1500 है इसकी तो अब यह gap down ओपरिंग हुई थी इस दिन यह gap down ओपरिंग हुई थी गेप उस दिन ही पहले का comparison तो अपन पहले का अगर volume देखें तो उस दिन बहुत ही volume था यह w pattern बना उसके बाद अपन इसमें जब breakout होगा तब अपन डिसकर्स करेंगे तो अपन और दूसरा एक और इस टोक बता देता हूंगा जैसे टाटा इलेक्स ही है आपको रियल प्रेक्टिकल मॉलेज मिलेगा कि जिसें कि आप इसको देख सकते हो यहां पर देखिए जो यह consolidated page था अगर हम इसको time frame चोटा कर देता हूं time frame चोटा कर दो यह देखिए यहां पर एक consolidated page के बाद में gave down opening होई है gave down opening होने के बाद में volume देखिए यह आपर उस ति time price किया था नहीं थी यह देख लिए 8100 था और अभी परजेंट में price देखो तो 62 के लगबग है 6250 के लगबग है तो इस तरह और हमने एक डिसकर्स किया था LTTS, LTTS के बारे में business model और profit or loss और उसका technical chart के थुरू read गरने की कोशिज किये अभी 2-3 दिन पहले की बात है यह देख लिए यहां इसने अगर मैं चोटा time frame देखू यह देखिए यह consolidated page था दोस्तों consolidated page के बाद में gave down opening होई है यहां ठीक है gave down opening होने के बाद में condition volume देखिए पह 35 के लगबग था और 34 आ गया भी और भी नीचे आने की पूरी पूरी possibility हमने पूरा detail से उस video में discuss किया तो अगर आप वीडियो अगर वो देखना चाते हो तो link description में उन वीडियो को देख सकते हो तो अपने को क्या ज्यान रखना है DMART में हमने discuss कर लिया जो give down opening 61% के retracement के लगबग आए तब आप उने को buy करना है पहले उसमें buy नहीं करना है अब बात करते हैं Diction Technology Diction Technology के बारे में हमने discuss किया था और क्या discuss किया था उसके बारे में देख लेते जिस फीबोनिक रिट्रेस मेंट होता है उसका क्या use होता है तो आप उसको एक बार पड़ लीजिए वीडियो देख लीजिए जिसें कि आपको clear हो जाएगा क्योंकि बात म कुआ we are क्य。 इसको पहले बार यहां सपोट लिए सेकंड टाइम लिए असको ब्रेक आउड कर दिलिए ब्रेक आउट के बाद में जो resistance लिआ मैं इसलिए यह ब्रोल लाइन आपको दिखा रहा हूं देखी यहां पर देखी सपोर्ट लिया है सपोर्ट लेने के बाद में अच्छा मॉमेंट आने के बाद में पहले वाले रजिस्टेन्स को इसने यहां पर हमने इसके बारे में डिसकर्ज कर चुक है अब जो यहां पर उसने support लिया है यह पर एक time फर्षट पर support लिया है second time और third time लेने के बाद हमने discuss किया था कि इसमें अच्छा moment आएगा तो इस उपर वाली line को trade line को breakout करने के बाद में यह down में आएगा तो इसमे down में breakdown करने के बाद में एक hole आ सकता है तो इसने breakdown कर दिया ठीक है breakdown कर दिया है तो आप अभी breakdown करने के बाद में देख लिए ब्रेकडाउन करने के बाद में अच्छी selling आईए इसमें तो अपने को क्या करना है अपने को देखो पहले अपन फीबोनिक retracement देखते हैं कि कितनी percent के retracement पर रुकावा है इसमें गेपटाउन ओपनिंग वाला सिस्टम नहीं इसमें अलग-अलग इस टोक उसका आपने डिसकस करे लिया यह देखिए फैस्ट टाइम इसने सब्सक्राइब 38% पर सपोर्ट लिया था सेकंड टाइम लिया तो 50% के लगबग सपोर्ट लिया ठीक है और अभी परजेंट टाइम में 50% 50 retracement से थोड़ा उपर है ठीक है मैं आपको अगर लाइन ड्रो करना चाहूं तो आपको मैं यह देखिए यह इतना उपर है तो पॉसिबिलीटी है कि यहां पर इसका 33 के लगबग 33 50 के लगबग यह प्राइज आने की संभा होना है अभी अपने को वेट करना उस टाइम डिक्सन टेकनोलीजी का बिजनस मोटल के बारे में इसके प्रप्रोप्विटलोस के बारे में डिसकूर्स कर रहा एक कंपनी है जो एल्लेक्टराण कम्पोनेंट का मियूपेक्चरिंग करती है जिसे वास्इंच मसीन होई एल LAUhart एलेां एएलेक्टोनिक्स डेएं ductиль या इनका मियूपेक्चरिंग करती हो तो यहां पर अपने कि सपोर्ट भी मिलना है तो इस तरह से दोनों स्टोक में आप अपनी रणडिती बना सकते हो कि समय अपने अपने को जब स्टोक में बाइक करने की अपरचुटी हो तो 50% ये 61% पर ही बाइक करना चाहिए पहले और करेक्षन बाइक नहीं करना चाहिए क्योंकि वह उसमें 61% के लगबग तो हर इस्टोक 61% पर अगर को इस्टोक मिलता है तो बेस्ट बाइंग अबर्चुटी बन सकती है तो वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कर जीजेगा चैनल पर नहीं हो तो सस्क्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों ब